ठीक पढ़ा आपने थंबनेल पर, युवा किसान गांव में करे 5 बिजनेस और कमाए लाखों रुपए। जी हाँ, अगर आप भी एक किसान हैं और आप गांव में रहकर बहुत ही कम पैसे में लाखों रुपए कमाना चाहते हैं तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। गांव में रहने वाले ज़्यादातर किसान अपना सारा टाइम खेतों में ही लगाए रहते हैं और केवल सब्जियों की खेती के ऊपर ही निर्भर रहते हैं, लेकिन सब्जियों की आमदनी हमेशा नहीं होती। तो होता यह है कि किसान सब्जियों को बेचकर जो पैसे रखे होते हैं वह भी किसी न किसी तरह से ख़त्म हो जाते हैं और जब किसान को अगली फसल की बुआई करनी होती है तो उन्हें मजबूर होकर कर्ज लेना पड़ता है और इसी प्रकार उनका समय बीतता जाता है। ऐसे में किसान भाइयों को केवल कृषि पर ही निर्भर नहीं रहना चाहिए, बल्कि उनको गांव में कृषि से संबंधित कुछ गांव में चलने वाला बिजनेस करना चाहिए जिससे उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो सके। तो दोस्तों चलिए हम जान लेते हैं कि किसान को गांव में कौन सा बिजनेस करना चाहिए। आज की वीडियो में आप 5 तरह के कनेक्टेड बिजनेस के बारे में जानेंगे जो गांव में सबसे ज़्यादा सफल है। नंबर 1, गांव में sabji ka business करें। देखिए, अब कुछ लोग वीडियो को छोड़कर भाग जाएंगे, लेकिन उनको नहीं पता है कि सब्जी की खेती कर और साथ में उससे जुड़े और बिजनेस जो मैं आपको आगे बताऊंगा उनको करके आप महीने का कितना रुपया कमा सकते हैं, ये आप कभी सोचे नहीं होंगे। सिर्फ आप वीडियो को लास्ट तक देखिए, उसके बाद आप खुद कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि हाँ, मैं भी गांव में रहकर अच्छा पैसा कमा सकता हूँ। अगर आप गांव में खेती बाड़ी करते हैं तो सब्जियों को मंडियों में बेचने के साथ साथ सब्जी की दुकान भी खोलकर कमाई का एक जरिया बना सकते हैं। आप देखते होंगे कि जो सब्जी आप मंडी में 10 रुपये किलो बेचते हैं, उसी सब्जी को छोटे व्यापारी या दुकानदार हमें ही 18 से 20 रुपये किलो बेचते हैं। मतलब आप दिन रात मेहनत करके सब्जियां पैदा करते हैं, उसमें दवा का छिड़काव करते हैं, मिट्टी चढ़ाने के लिए खाद में पैसे लगाते हैं, तब आपको 1 किलो सब्जी के 10 रुपये मिलते हैं और उसी सब्जी को एक व्यापारी हमसे ही खरीद कर बाज़ार में उसे दुगने दाम पर बेचता है। तो किसान भाइयों, हम आपको इस वीडियो के माध्यम से यही कहना चाहते हैं कि यदि आप सब्जियों की खेती करते हैं और आपके पास सब्जियां अधिक हैं तो आप कुछ सब्जियों को मंडियों में बेचें और कुछ सब्जियों को अपने घर पर ही सब्जी की दुकान खोलकर बेचना शुरू करें। इससे आपको डबल प्रॉफिट होगी। अगर आपको नहीं पता है कि कैसे sabji ka business शुरू करें तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस वीडियो को देखकर आप समझ जाएंगे कि कैसे क्या करना है। नंबर 2, सब्जी का ठेला लगाएं। दोस्तों, सब्जी का ठेला अगर आपको लगाने में शर्म आती है तो किसी लड़के को पकड़कर आप अपना काम करवा सकते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि मंडियों में सब्जी की आमदनी इतनी अधिक बढ़ जाती है कि सब्जी को फेंकने की नौबत आ जाती है, या बिकते भी हैं तो उससे जो पैसे किसान को मिलते हैं वह बहुत कम होते हैं, जिससे किसान सब्जियों के लिए खाद या दवा भी नहीं खरीद सकते। इसलिए आप या तो सब्जी की दुकान खोलकर सब्जियों को बेच सकते हैं या फिर सब्जी को ठेला पर रखकर ऐसे गांव में जहां के लोग खेती न करते हों या कॉलोनियों में घर-घर जाकर सब्जियों को बेचकर पैसा कमा सकते हैं।
नंबर थ्री, मुर्गी पालन। गांव के किसान सब्जियों की खेती के साथ साथ पोल्ट्री फार्म खोलकर भी अपने आप को सफल बना सकते हैं। यदि आप चाहें तो जिस खेत में आप खेती बाड़ी करते हैं उसी खेत के किसी एक कोने में पोल्ट्री फार्म बनाकर मुर्गी पालन भी करके दोहरा मुनाफा कमा सकते हैं। आप खेती के लिए लाख रुपए लगाकर खेतों की सिंचाई के लिए मशीन लगवाते हैं और उसका बिजली का बिल भी महीने में भरते होंगे। तो यदि आप खेती के साथ साथ मुर्गी पालन भी करते हैं तो आपको डबल मुनाफा होगा। पोल्ट्री फार्म शुरू करने के लिए अब तो आपको केवल पानी और एक फॉर्म की आवश्यकता पड़ेगी। उसके बाद मुर्गी के बच्चे और उनके खाने के लिए चारा कंपनियां खुद देती हैं, जिसके बदले आपको अच्छा कमीशन मिलता है। लेकिन अगर आप मुर्गी पालन का सारा प्रॉफिट खुद लेना चाहते हैं तो आप अपना खुद का मुर्गी का बच्चा छोड़कर अपना खुद का चारा खिला सकते हैं। इन्हें बेचने के लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि कंपनियां खुद आपसे संपर्क करके आपके फॉर्म से मुर्गियां खरीद कर ले जाती हैं। नंबर फोर, मछली पालन। मछलियों का बिजनेस भी किसान खेती के साथ कर सकते हैं। मुर्गी पालन की तरह इसे भी खेत के किसी एक कोने में पाँच से छः बिस्सा खेत में छोटी तालाब बनाकर मच्छी पालन करके अच्छा पैसा कमा सकते हैं। इसमें भी तालाब में पानी भरने के लिए आपका वही मशीन काम आएगा जिससे आप अपनी खेती की सिंचाई करते हैं। यह व्यापार करने से फॉर्म से जब मुर्गियां निकल जाती हैं तो उनके बचे हुए मल खेतों में जैविक खाद का काम करते हैं, जिसे आप अपने खेतों में डाल सकते हैं। इसके बाद भी यदि मुर्गियों की खाद बचते हैं तो आप इसे किसी दूसरे किसान को बेच सकते हैं और ये आपकी एक्स्ट्रा कमाई हो जाएगी। अगर आप खुद सोचें तो आप महीने का 40 से पचास हज़ार रुपये सिर्फ आप मछली पालन करके कमा सकते हैं। अगर मैं पूरा बताऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। अगर आप इस बिज़नेस के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट में हाथ ज़रूर लिखें। देखिए, गांव में भी पैसे कमाने के बहुत तरीके हैं, बस बात है कि लोगों को आइडिया नहीं है कि कैसे एक दूसरे बिजनेस को जोड़कर अच्छा पैसा कमाएं। नंबर फाइव, पशुपालन। गांव में रहने वाले लोगों के घर दो से तीन गाय या भैंस देखने को मिल जाएंगे, भले ही वे खेती करते हों या न करते हों। परंतु यदि आप किसान हैं और आपके पास खेतिहर भूमि है तो आप खेती तो ज़रूर करते होंगे, और यदि आप खेती बाड़ी करते हैं तो आपको पशुपालन ज़रूर करना चाहिए। इससे आपको अनेक फ़ायदे होते हैं। यदि गांव में रहने वाले किसान भाई पशुपालन करते हैं तो उनको पशुओं से दूध मिलता है, जिसे किसान अपने खाने के लिए रखकर उसे मंडियों में बेच सकते हैं। साथ ही पशुओं के मल मूत्र को खेतों में देसी खाद के रूप में उपयोग कर सकते हैं, जिससे खेतों की उर्वरता शक्ति बढ़ेगी और फसलों से उत्पादन अधिक मिलेगा। इसके अलावा आप चाहें तो एक दुकान खोलकर दूध से दही, मट्ठा, छाछ, खोआ, लस्सी, छेना और पनीर इत्यादि उत्पाद बनाकर बेच सकते हैं और गांव में ही यह बिजनेस करके लाखों रुपए कमा सकते हैं। इसलिए गांव के किसानों को पशुपालन तो करना ही चाहिए।
दोस्तों इसीलिए कहते हैं, खींच लाता है गांव में बड़े बूढ़ों का आशीर्वाद, लस्सी गुड़ के साथ बाजरे की रोटी का स्वाद। आपको ये वीडियो कैसा लगा अपना विचार कमेंट में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका दिल से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद।